Hi frnds, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हूँ बहुत अच्छे होंगे। ये जो व्लॉग है ये छोटी दिवाली, दिवाली और दिवाली के बाद के कामों का है। तो ये व्लॉग मैंने आप लोगों से शेयर नहीं किया था, तो सोचा क्यों ना अब कर दूं, और साथ ही जो दिवाली के बाद के काम अब मैंने किए हैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। तो बस यहाँ पे छोटी दिवाली वाला दिन था। दोपहर को हम लोग मार्केट गए थे, तो छः साढ़े छः बजे के करीब आए थे। आजकल साढ़े छः बजे ही अंधेरा हो जाता है। फिर बस तैयार हुए और दीपक वीपक जलाए। उसके बाद इलू को सिटी की लाइटिंग देखनी थी, क्योंकि वैसे तो हम धनतेरस पे देख आते हैं, बट इस बार धनतेरस को नहीं जा पाए थे क्योंकि ये लेट आए थे। तो सिटी गए, सिटी जैसे ही एंटर किया वैसे ही आधा या एक घंटे का तो जाम लग गया। राज्यपाल का पूरा काफिला निकला, तो इस वजह से तो बस जैसे ही घर पे ये दिए जला दिए थे, फिर वहाँ पे हम फंस गए। फंसने के बाद भी वहाँ पे हर बहुत से लोग जो है लाइटिंग देखने के लिए आते हैं, क्योंकि धनतेरस, छोटी दिवाली, ये लाइटिंग होती है, पूरा शहर सजता है दुल्हन के जैसे, तो सभी लोग जाते हैं। तो बिल्कुल धीरे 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 करके गाड़ी जो है खिसकती है। यहाँ तो मैं क्या है वीडियो में फास्ट फॉरवर्ड कर देती हूँ, और जो लाइटिंग जैसी होती है वैसा कैप्चर नहीं कर पाते। या तो आप उतरो, उतर के आप वो लाइटिंग की वीडियो बनाओ, वरना जो चीज़ आँखों से दिखती है ना वैसी आप कैप्चर नहीं कर सकते कैमरा में। तो उतरने का तो सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि इतना भीड़ होती है, इतना भीड़ होती है कि पाँव रखने की भी जगह नहीं होती। या तो आप बाइक से जाओ तो फिर भी आप थोड़ा जल्दी जो है निकल सकते हो, फोर व्हीलर पे जाते हैं तो फिर नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे लाइटिंग देखने चले गए थे और वहाँ पे फंस गए थे। तो बारह साढ़े बारह तक कोई पटाखे लिए होंगे, और फिर वहीं फिर हाँ एक बजे तक भी काफ़ी भीड़ थी। तो बस वहीं पे ढाबे में खाना वाना खाया और फिर आ गए थे। फिर दिवाली वाले दिन भी मैंने ज़्यादा कुछ शूट नहीं किया था। ये देखिए इस तरीके की लाइटिंग हुई थी, और ये आप गाड़ी के अंदर बैठे बैठे आप शूट नहीं कर सकते, जैसी होती है ना वैसी आप लोगों तक नहीं पहुंचा सकते। तो इस तरीके से लाइटिंग हुई थी। जो भी बड़े बड़े ज्वेलर्स होते हैं वो करते हैं। तो जयपुर में क्या है ना, व्यापार मंडल है हर जगह के, तो वो लोग मिल के शायद ये सारी लाइटिंग करवाते हैं। हमारे घर के आसपास भी बहुत कुछ हुआ था, तो मैं बताती हूँ ना, जैसे ये खातीपुरा में भी होती है, न्यू सांगानेर रोड में भी होती है, और महेश नगर की भी देख ली थी हमने, मानसरोवर की भी देख ली थी, वैशाली में भी होती है, उस साइड जाना नहीं हुआ। इस बार सोचा था हमने कि हर जगह की लाइटिंग देखेंगे, क्योंकि नेक्स्ट ईयर टेंथ है इलू का, तो हम लोग सोच रहे थे कि फिर वो दिवाली थोड़ी आ, सादी सी मनाएंगे, उतना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे जितना कि हर दिवाली पे करते हैं। तो इस बार इलू ने बोला तो सारी लाइटिंग मुझे दिखाना, फिर भी सब कुछ करने के बाद भी एक दो जगह की रह ही गई थी लाइटिंग दिखाना। तो और फिर एक दिन बाद ही जाना था, तो यहाँ पे समुद्र मंथन का भी सीन क्रिएट किया गया था, चंद्रयान भी देखो था।
था तो बहुत अच्छा, बट शूट नहीं कर पाते हैं। या तो बाइक में निकलो अलग से ही शूट करने के लिए, वरना नहीं हो पाता। पैदल चलने वालों का अलग रास्ता होता है, गाड़ियों का अलग होता है, तो रुक नहीं पाते हैं। तो या तो कहीं गाड़ी पार्क करो और पूरे शहर में पैदल घूमो, तो ये भी मुमकिन नहीं है, थके हारे होते हैं तो इतना बड़ा घूम भी नहीं सकते। तो ये था। फिर दिवाली वाले दिन भी मैंने ज़्यादा कुछ शूट नहीं किया क्योंकि काम रहता है बहुत, इतना कुछ करने के बाद भी काफ़ी काम रहता है एंड टाइम तक। तो यहाँ पे बस ढाबे में किसी में थालियाँ ली थी बारह बजे के करीब और फिर खा के डेढ़ बजे के करीब घर आए
तो ये देखिए मैं इस तरीके से तैयार हुई हूँ, मैंने ये लुक किया है, बड़ी मुश्किल से किया है। टेलर ने फॉल ही उल्टा लगा दिया था साड़ी में। तो ये देखो पीछे जुड़ा बना लिया, ये बांधना है यार ये, ठीक है। और ये पूजा की पूरी तैयारी हो गई है, अब बस पूजा करते हैं।
तो बस यहाँ पे पूजा वूजा की छूट बिल्कुल कम कम किया है, कभी इलू से बोला कुछ और ऐसे करके। तो इस दिवाली में पटाखे भी हम नहीं छोड़ पाए। रात ग्यारह बजे तो टाइम मिला कि चलो पटाखे छोड़ें, तो वो भी फिर नहीं छोड़ पाए। चूचू ने बिल्कुल भी पटाखे नहीं जलाने दिए। ये जो चूचू है, हाँ, फूलझड़ी भी नहीं चलाने देती है। दिया भी देखेगी ना तो उस दिए पे भी कूद जाएगी, उस दिए का तेल पीने लग जाएगी। <laughs> तो इसलिए तो बस यहाँ पे इस बार मैंने दिवाली पे घी के दीपक जलाए थे सारे ही, बड़ा वाला भी और छोटे वाले भी सारे घी घी के दीपक थे। तो वो <laughs> घी भी पीने लग गई दियों पे। तो इस तरीके से बस पूजा वूजा की, पूजा भी देखो मंदिर तो मैंने ऑलरेडी सजा ही रखा था, तो बस थोड़ा बहुत ही पूजा लगाने का ही था, तो वो किया, खाना वाना बनाया। फिर बीच में जो है ताई जी वगैरह की फैमिली आ गई थी, तो ऐसे करते करते पूजा में भी टाइम हो गया और पूजा करते करते भी टाइम हो गया, क्योंकि आरती वारती तीन आरती करते हैं और ऐसे करके साढ़े नौ बज गए थे। फिर एक दो रील बनाई, तो शूट कुछ भी नहीं किया। पड़ोस के भैया लोग भी आए थे, तो ये सब कुछ बातों बातों में ही ना निकल गया टाइम, और पटाखे तो बिल्कुल भी हमने नहीं छोड़े, तो बस यहाँ पे रखा ही था। फिर नीचे गए, फिर ऊपर आए, फिर ऐसे करते करते कब ग्यारह बज गई और पटाखे ही नहीं छोड़ पाए। तो ये थोड़ा थोड़ा हमने शूट करवा लिया था। कभी चूचू को बेल्ट से बांधा, बांधो तो वो इतना भौंकती है, और बिना बांधे पटाखे चलाओ तो वो उन्हीं पे कूद पड़ती है। तो इसलिए इसका मुंह भी, जो मूछें होती है ना डॉग्स की, वो इसकी मूछें भी जल गई दिवाली पे, क्योंकि ये कूद पड़ती है पटाखों पे। तो फिर इसको रोको फिर भी ये नहीं मानती, देखो ये जलाने ही नहीं देती है, इस तरीके से करती है। <laughs> और बांधो तो बंधती नहीं है, मतलब ये ऐसी है ना कि बांध बंद कर तो ये रह ही नहीं सकती। छुटपन से होती ना मेरे पास, तो इसकी आदत भी होती बंधने की, ये तो अपने खुली रहती है, अपनी मर्जी की मालकिन है।
तो बस इस तरीके से कुछ दिवाली निकली थी। नेक्स्ट डे बस मैं बिल्कुल ही दिवाली निकलते ही पूरा क्रेज जो है चला जाता और मैं बिल्कुल बेड पे ही आ गई। मैंने कहा यार बस अब नहीं होगा मुझसे कुछ। फिर पैकिंग भी करनी थी तो पूरा दिन पैकिंग वगैरह में भी गया, क्योंकि नेक्स्ट डे भैया दूज और में जाना था चौदह तारीख को, और फिर दो बार सफ़र हुआ आने जाने का, वहाँ पे भी आना जाना लगा रहा। तो फिर मेरी तबीयत दिवाली के बाद डाउन हो गई थी। तो अभी तक अभी ठीक नहीं, क्योंकि सर्दियाँ बिल्कुल आ चुकी हैं, सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है और इस बार कुछ थोड़ा मुझे जल्दी ही लग रही है। तो इसी तरीके से, इस तरीके से ही बीती दिवाली। तो यहाँ पे कोई सोलह तारीख की रात हम भैया दूज करके आ गए थे, जो कि व्लॉग में आप लोग के साथ शेयर कर चुके हूँ। ये शनिवार का दिन था और लेट शाम को, शाम का टाइम होगा और मैं दो दिन से बेड पे ही थी, फीवर आ गया मुझे और ये सब कुछ। लेकिन मैंने कहा जब तक मैं नहीं उठूँगी तो घर सड़ा ही रहेगा। और जो भी नए बेडशीट और सोफ़ा बैग और लगाए थे वो भी निकालने थे। तो बस गोली ली, तेल तो मालिश की थोड़ी सर पे और राजमा उबलने चढ़ाए और चावल चढ़ा दिए, क्योंकि रोटी बेलने की तो मेरी हिम्मत नहीं थी। फिर इनको भी देखो ऑफिस भेजना होता है, सब करना होता है, तो सुबह भी टिफ़िन बनाओ, नींद पूरी होती नहीं है और काम घर में इतना ज़्यादा रहता है। तो फिर दो दिन पूरा रेस्ट लिया, क्योंकि जब बीमार पड़ती हूँ ना तभी जाके मुझे थोड़ा रेस्ट मिलता है, <laughs> वरना नहीं हो पाता है। फिर मैंने दवाई ले के सारा काम किया दिवाली के बाद के। ये बेड जो सोफ़ा बैग और है वो हटाए, वापस से वाइट जो है वो लगाऊँगी। नए वाले वाइट भी रखें बट मैं पुराने वाले ही लगाऊँगी। वो होता है ना कि आप नए कपड़े पहनते हो फिर जो है आपको अपने पुराने कपड़ों में ही आपको आराम मिलता है। वैसे ही आँखों को भी तब आराम मिलता है घर में दिवाली के टाइम तक तो नई नई चीज़ें अच्छी लगती हैं, उसके बाद ऐसा लगता है यार पुरानी चीज़ें ही बेटर हैं और उसमें ही शांति मिलती थी। वाइट वाले मैंने सोफ़ा बैग इसमें लगाए और सारी चीज़ें हटानी थी। बेडरूम का भी बेडशीट चेंज करना था, सब कुछ करना था। खाने पीने का अधिकतर सामान जो है मैंने बिल्कुल ही कम बनाया था, तो दो तीन दिन में निपट ही गया था। थोड़ा मैं रास्ते में ले गई, थोड़ा सा मम्मी औरों को चखा दिया, तो बिल्कुल कम बचा है। तो यहाँ पे ये कुशन कवर भी बदल देती हूँ और ये वाले जो मम्मी ने दिए थे मुझे मल्टी कलर वाले, ये वाले यहाँ वाइट के साथ अच्छे लगेंगे, तो मैंने उस बेडरूम से यहाँ पे ले आई, तो यहाँ पे लगा दूँगी। तो दिवाली के काम बाद के काम भी बहुत होते हैं। आप दिवाली के लिए पूरा घर सजाते हो, लेकिन बाद में जो बिखरता है ना पूछो मत। तो अभी सारी अलमारियाँ ना मुझे बिल्कुल सेट करनी है, क्योंकि ईलू ने, इन्होंने मतलब मेरे कपड़े भी जैसे समेट दिया और फिर उसके बाद मेरे वाल, वाले में भी रखा ना, तो इन लोगों ने भयंकर वाला ख़राब कर दी है अपनी, मेरी, खुद की, सबकी।
ये जो आर्टिफिशियल जो है मालाएँ मैंने लगाई थी वो भी यहाँ से हटा दी हैं। और हटा के वापस जगह पे रखना इन चीज़ों को, ये भी एक बड़ा काम है। पहले तो इन सब चीज़ों को लगाओ, दिवाली से पहले हज़ारों सफाइयाँ करो, ठीक है। बहुत सारी वीडियोस भी बनाई मैंने, बहुत सारा काम किया, हर चीज़ को नया किया, कुछ करवाया और कुछ अपने हाथों से किया। अपने हाथों से भी मैंने बहुत काम किया है, तो इसलिए फिर ये सारी मालाएँ हटाई। कॉर्नर और तो अभी मैं नहीं हटाऊंगी और वो वॉल का डेकोरेशन भी नहीं हटाऊंगी, जब मेरा दिल करेगा तब हटाऊंगी। तो कॉर्नर और तो अच्छा लगता है, लेकिन ये टेबल का कवर मैंने हटा दिया है ना। ये दरवाजे पे जो खम्मा घड़ी और लगा हुआ था वो भी हटा के एक बार के लिए रख दूँगी, क्योंकि हमारा आना जाना रहता है तो फिर इसलिए। और चूचू भी उस गेट में चढ़ चढ़ के खर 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 करती है, तो इसलिए मालाएँ वालाएँ हटा दी। ये जो लाइटिंग मैंने रूम के अंदर लगाई थी या जो भी है वो भी अब समेट के रखने का टाइम आ गया है। तो इन कुछ जो सही रहती हैं वो तो काम आ जाती हैं नेक्स्ट ईयर या कभी भी, बाकी फिर नेक्स्ट ईयर ही अब निकलेंगी, या फिर कोई वीडियो बनाती हूँ मैं कोई डेकोरेशन औरों की तो काम आती है, या फिर क्रिसमस में काम आ जाती है। तो यहाँ का भी मैंने ये हटा दिया, बिल्कुल हल्का हल्का मुझे अच्छा लग रहा है, तो ये हटा दिया सब कुछ यहाँ की डेकोरेशन। और ये बेडशीट भी मैंने उस रूम का भी चेंज कर दिया है और दूसरा वाला जो है वो बिछा दिया है। और वहाँ के भी जो चीज़ें लगाई थी, जैसे चेयर है, चेयर की जो गद्दी है वो और सब कुशन कवर है, ये दूसरे बदल दिए हल्के वाले। और कुशन कवर और मेरी चूचू फाड़ देती है कभी कभी, उसका दिल करता है ना उसको मस्ती में होते तो वो दांतों से काट देती है कुशन कवर तक, और कुछ ये जला देते हैं मेरे प्रेस से, तो ऐसे करके बस ये हटाई। और इसमें मैं तकिए वाली लगा देती हूँ, जो बड़ी वाली काम नहीं आ रही होती है ना मुझे, तो इसका ये वाली जो मैं कवर चढ़ा रही हूँ ना पिलो कवर, इसमें इसका बेडशीट जो ये प्लेन ही था ऐसा जैसा भी मैंने दिवाली पे बिछाया था, तो इसका भी बेडशीट इन्होंने प्रेस से जला दी थी। मेरे बहुत पसंद का था येलो कलर का, बट वो जल गया था, इन्होंने प्रेस रख दी और वो जल गया। अब यहाँ से भी मसनद वगैरह हटा देती हूँ। अब दिवाली के बाद सब कुछ हल्का फुल्का ही अच्छा लगता है, तो ये भी मैंने हटा दिया। और ये जो बैग लेके गई थी वहाँ पे, तो ये भी एक के अंदर एक डाल दूँगी और ऊपर डलवा दूँगी इनसे। मेरे तो बस की बात नहीं है, उतना मुझसे नहीं होता है, चेयर पे चढ़ के भी मेरा हाथ नहीं जाता है। इसके बाद बस फ्रिज को थोड़ा सा क्लीन करना था, क्योंकि आज ये दोपहर को सब्जियां लाए थे, तो ये सारा काम मैं दवाई लेके कर पा रही हूँ, क्योंकि फ़ीवर हो गया था मुझे, दो तीन दिन से ये चल रहा है। थोड़ा टाइम थोड़ा सा ठीक होता है, फिर वापस से मेरी डाउन होने लगती है। अभी थकान बहुत ज़्यादा हो गई है, फिर सर्दियाँ आ गई तो सांस की भी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है।
तो नहीं चल रहा अभी। और अभी ईलू के एग्ज़ाम्स भी, तो ईलू बिज़ी है तो उससे भी हेल्प नहीं लेना नहीं बनता है। इन्होंने तो बोला था कि ईलू की तो छुट्टियां हैं तो तुम तो रुक जाओ, स्कूल की तो दिलवा देना और कोचिंग की थी तो मम्मी के ही रुक जाओ, रेस्ट करो। ईलू के एग्ज़ाम्स थे तो मैं रुक भी नहीं पाई, तो आना पड़ा क्योंकि मम्मी और ने बोला था बुक्स और लेके आ जाना तो ईलू यहीं पढ़ लेगी और फिर चले जाना। ऐसा नहीं हो पाता, वहाँ पे वो पढ़ाई नहीं कर पाती, इसलिए फिर मैं आ गई थी, एक दो दिन में ही आ गई थी। और अब पता भी नहीं है कब जाना होगा क्योंकि आज इलू का बहुत बिज़ी रहता है, कभी स्कूल में कुछ चलता रहता है, कभी कुछ चलता रहता है, तो सर्दियों की छुट्टी में जाने का भी पता नहीं, इसीलिए भैया दूज के बहाने जाके आ गई, चाहे एक दो दिन ही, तो थोड़ा मिलना हो गया, माइंड थोड़ा फ्रेश हो गया। दिवाली के कामों से भी बहुत ज़्यादा मैं परेशान हो गई थी इसलिए। तो ये सब्जियां लाए थे, ज़्यादा तो नहीं लाए, लेकिन जो भी लाए थे मुझे पता नहीं था क्या क्या लाए, तो वो बस ऐसे ही रख दिए। गोभी लाए थे, पत्ता गोभी लाए थे और इस तरीके से तो पालक मेथी लाए थे, उनको तोड़ने का भी काम है। धनिया दो गड्डी ले आए थे, तो मैंने कहा चलो एक का मैं चटनी बना लूँगी, तो बस इन्हीं को सेट करना था, संवारना था। टमाटर लाए थे, थोड़े आलू लाए थे, ज़्यादा नहीं लाए थे, यही सब लाए थे जो इलू खाती है। और हमारे घर में चलता भी वही है, जो इलू खाती है तो वही बनता है। और ज़्यादा फिर हम बैंगन वगैरह ले आए तो फिर वो बना नहीं पाती क्योंकि डबल सब्ज़ी बनानी पड़ती है, फिर इलू की अलग हमारी अलग। तो यहाँ पे क्या है, राजमा का तड़का जो है मैं तैयार कर लूँगी। चावल तो हो ही गए थे काम करते करते में, तो राजमा का तड़का तैयार कर लूँगी। उसके बाद तड़का लगा पकता रहेगा, उसके बाद चटनी की भी तैयारी कर लेंगे। तो दिवाली आई, बहुत सारा चौदह सितंबर से मैं काम कर रही थी, जो कि अब तक सेट होने में टाइम लगेगा। आज के दिन पे तो ये कर लिया, अब जब भी मेरी तबीयत ठीक होगी तो सारी अलमारियाँ सेट करनी है, सारे कपड़े सेट करने हैं, दिवाली पे और आगे। और अब एक काम और बढ़ रहा है कि भैया गर्मी के कपड़े रख के सर्दी के निकालें, क्योंकि सर्दी आ गई है और मुझसे तो बर्दाश्त भी नहीं हो रही है अभी से ही सर्दियाँ। अंदर से सिहरन उठ रही है, थोड़ी सांस की सांस भी फूल रही है मेरी, फीवर भी अभी आ जा रहा है। ठीक होता है तब मैं काम कर लेती हूँ, नहीं होता है फिर मैं बेड पे सो लेटी रहती हूँ। सोती तो नहीं हूँ लेकिन लेटी रहती हूँ। तो डायरेक्ट ये मैंने फिर अठारह तारीख से ही शूट किया था। दो दिन तो मैंने बिल्कुल रेस्ट लिया क्योंकि मेरी बिल्कुल ही उठने की हिम्मत नहीं थी। तो यहाँ पे मैंने राजमा डाल दिया और उसी कुकर में क्या कर रही हूँ कि मैं आलू डाल रही हूँ। पानी से ही धोया है, सर्फ से साफ़ नहीं किया है, मतलब साबुन से। इससे क्या होता है ना, कुकर की बचत होगी, नहीं तो दो दो कुकर में काम करो, फिर दो दो कुकर सर्दियों में मांझो धो, ये मुझसे नहीं होता। फिर मैंने उसी में आलू डाल दी कि नेक्स्ट डे, और राजमा बचा लिए, ये नेक्स्ट डे का नाश्ता हो जाएगा। हरी चटनी मैंने बना कर रख दी है। तो ये बॉइल्ड राजमा है और आलू हो ही जाएंगे, तो राजमा और आलू के कटलेट्स जो है मैं बना दूँगी नेक्स्ट डे। संडे था, तबीयत ठीक रहती है तो संडे को इलू को पढ़ना था, तो आना जाना तो कहीं मुमकिन नहीं था कि भाई बाहर जाके खा नाश्ता कर लिया या ये या वो, नहीं, ये नहीं हो सकता क्योंकि अब उसका लगातार पेपर है जिसमें कि एक भी छुट्टी नहीं है।
तो फिर मैथ्स और उसको तैयारी करनी थी। दो दिन उसको पूरा बताया कि आज के दिन पे ये कर, कल के दिन पे ये करना और तीन दिन तुझे मैथ्स को देने हैं। ये जो मैं भुजिया भी लेके आई थी, मोटे भुजिया, ये सब्ज़ी के पर्पज़ से ज़्यादा मैं लेके आई थी क्योंकि सुबह सुबह कभी जैसे इनके लिए ईलू की छुट्टी और इनका ऑफिस हो ना, झट से मोटे भुजिए की सब्ज़ी बन जाती है। और मेथी और जो एक्स्ट्रा धनिया था ना, उसको तो मैंने डाल के एक बार फ्रिज में रख दिया है। अब ये पालक साफ़ कर लेती हूँ ताकि नेक्स्ट डे जो मैंने नाश्ता सोच रखा था कटलेट्स, उसमें पालक डल जाएंगे तो एक हेल्दी ऑप्शन हो जाएगा कि दो तीन चीज़ें डल गई। तो ये भी मैं सफ़ साफ़ करके और रख लूँ। इतने में ये आ गए थे साढ़े नौ के करीब और दूध लेके आए थे। फिर बस खाना वाना खा लिया और उसके बाद मैंने बर्तन की, बर्तन करके गैस वैस भी साफ़ करना था तो वो करूँगी तो पूरी क्लीनिंग हो जाएगी। और फिर बस बादाम भिगो दूँगी और चूचू का दूध गर्म करके उसके पास रख दूँगी। यहाँ यहाँ पे करीब ग्यारह बज गए होंगे। तो ये जो काम किया है वो दवाई लेकर कर पाई हूँ ताकि फ़ीवर जब तक ठीक रहता है ना तो तब तक तो कर पाते हैं, वरना फिर बेड पे रहो, ये रहता है। तो बस अब बादाम भिगो देती हूँ। और अभी देखो एडिटिंग करने में भी थोड़ी सांस ऊपर नीचे हो रही है। लेटी हूँ, लेटे लेटे ही एडिटिंग कर रही हूँ, लेकिन ज़्यादा बोल भी नहीं पा रही अभी मैं, लेकिन एडिटिंग करना भी ज़रूरी है, इसीलिए दो व्लॉग ना मैंने मिला दिए हैं। ज़्यादा एडिटिंग की भी हिम्मत नहीं, ना ही मेरा दिल कर रहा है अभी एडिटिंग और करने का कुछ। तो बस ये चूचू का दूध गर्म कर दिया था, उसको दे दूँगी। और बस उसके बाद रात दो बजे नींद आई थी मुझे। चलो बाय।